दोस्तों, ये है TG113 Bluetooth speaker. आप सभी इसको बहुत अच्छी तरह से पहचानते होंगे क्योंकि ये bluetooth speaker पिछले सात आठ सालों से लगातार सेल हो रहा है। हो सकता है आप में से कुछ भाइयों के पास ये हो भी, लेकिन इन सात आठ सालों में इस स्पीकर में, इसके सर्किट में और इसके इंटरनल स्ट्रक्चर में काफी चेंजेस आए हैं। इस वीडियो में हम उन्हीं सब चेंजेस और सर्किट के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि अगर आपको इस स्पीकर का circuit board बदलना पड़े तो आप ये कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन सा सर्किट आपके bluetooth speaker के लिए सही रहेगा। और साथ ही हम ये भी देखेंगे कि इस bluetooth speaker का सबसे पावरफुल सर्किट कौन सा है जो कि अब तक ना ऑनलाइन ना ऑफलाइन कहीं भी अवेलेबल नहीं है, उसे आप कैसे और कितने प्राइस में ले सकते हैं और उसको लगाकर आप अपने स्पीकर को कैसे ज्यादा पावरफुल बना सकते हैं। दोस्तों, हो सकता है ये वाला bluetooth speaker आपके पास ना हो और हो सकता है आप Bluetooth speaker repair भी ना करते हो, तब भी आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद bluetooth speaker के बारे में आपकी नॉलेज काफी बढ़ जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ashoka tech. तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है आजकल आने वाला TG113 Bluetooth speaker. जो शुरू में TG113 Bluetooth speaker आता था वो भी दिखने में बिल्कुल सेम ऐसा ही होता था, लेकिन इंटरनली इन दोनों में काफी फर्क होता है। देखिए, ये है एक स्टार्टिंग में आने वाले TG113 Bluetooth speaker का फोटो। क्योंकि मेरे पास अब वो स्पीकर नहीं है तो इसलिए हम फोटो में ही इन डिफरेंसेस को देखेंगे। दोस्तों, पहले जो स्पीकर आता था उसमें यहाँ पर दो स्पीकर और यहाँ बैक साइड में एक पैसिव रेडिएटर लगा होता था, जिसकी वजह से उसमें लो फ्रिक्वेंसी काफी अच्छी निकल के आती थी, यानी कि उसमें बेस काफी अच्छा होता था। दोस्तों, जिस टाइम ये TG113 Bluetooth speaker market में आया उस टाइम JBL और बोट इस तरह की कंपनी के स्पीकर थोड़े महंगे हुआ करते थे। तो जैसे ही ये स्पीकर मार्केट में आया, इसकी साउंड क्वालिटी भी ठीक ठाक थी, तो पब्लिक ने इसको काफी पसंद किया और ये बहुत ज्यादा सेल होने लगा। अब ये तो आपको पता ही है कि जो प्रोडक्ट ज्यादा बिकता है उसमें कंपटीशन भी आता है और बाद में फिर उसकी डुप्लीकेसी भी स्टार्ट हो जाती है। ये स्टार्टिंग में लगभग नौ सौ रुपए से स्टार्ट हुआ था। उसके बाद जो इसके प्राइस डाउन आए वो सेलर ज्यादा होने की वजह से आए, क्योंकि ये प्रोडक्ट बिक रहा था तो बहुत सारे सेलर इस प्रोडक्ट को बेचने लगे, तो इस वजह से इसका प्राइस घटते घटते पाँच सौ छह सौ रुपए के करीब आ गया। तब तक भी इसकी क्वालिटी ठीक ठाक थी, लेकिन इसके बाद जो प्राइस ड्रॉप हुए वो इसमें से ही कुछ पार्ट्स कम कर करके ही प्राइस ड्रॉप हुए हैं। जैसे कि प्राइस कटिंग के चक्कर में सबसे पहले तो ये स्पीकर में से पैसिव रेडिएटर ही हटा दिया गया। अब बाद वाले स्पीकर में सिर्फ ये दो स्पीकर ही लगे होते हैं। इसके बाद फिर बैटरी काफी हल्की लगाने लगे। उसके बाद इस प्राइस वॉर में नंबर आया सर्किट का। शुरू में जो सर्किट आया था उसमें दोनों स्पीकर के लिए अलग-अलग एम्पलीफायर आईसी लगी होती थी, मतलब एक तरह से इसमें स्टीरियो इफेक्ट भी बहुत अच्छा आता था। ये देखिए, ये फोटो मैंने 2020 में अपलोड किया था किसी रिपेयरिंग वाली वीडियो के सिलसिले में। इसके बाद देखिए कितनी सारी कमेंट्स आई हुई हैं और इन सभी ने यही कहा कि हमें ये Double ic वाला सर्किट चाहिए, और मैंने सबकी रिप्लाई में यही कहा कि अब ये Double ic वाला सर्किट नहीं आता है, ना ऑनलाइन ना ऑफलाइन। लेकिन दोस्तों, अब ऐसा नहीं है, ये सर्किट अवेलेबल है। पहले हम एक बार इस सर्किट के बारे में बात कर लेते हैं, फिर आपको बताऊंगा कि ये आपको कैसे मिलेगा। तो जैसे मैं पहले बता रहा था कि इस सर्किट में दोनों स्पीकर के लिए अलग-अलग आईसी लगी होती थी।
लेकिन इसके बाद इसमें एक एम्पलीफायर आईसी को लगाना बंद कर दिया गया और एक ही आईसी से दोनों स्पीकर चलने लगे। इसका मतलब साफ है कि ये आईसी इस Circuit board की प्राइसिंग कम करने के लिए ही हटाई गई है। काफी टाइम तक तो ऐसा ही चलता रहा। फिर किसी मैन्युफैक्चरर ने देखा कि जब हमारे दोनों स्पीकर एक ही आईसी से चलने हैं तो उसमें दो कनेक्टर लगाने की क्या जरूरत है। कनेक्टर भी उन्होंने एक ही लगा दिया। इस कनेक्टर के थ्रू दोनों स्पीकर पैरेलल में जुड़े होते हैं। तो इसी वजह से हमें आजकल ये इस तरह का सर्किट देखने को मिलता है जिसमें एक स्पीकर के लिए कनेक्टर लगा होता है और एक बैटरी के लिए कनेक्टर लगा होता है। तो जाहिर सी बात है जब एक एम्पलीफायर आईसी से दोनों स्पीकर चलेंगे तो साउंड कम भी हो जाएगा और ज्यादा वॉल्यूम खोलने से आवाज थोड़ी फटी-फटी महसूस होगी। वैसे हमारे कई दोस्तों की ये कमेंट आती है कि हमारे स्पीकर में से दो कनेक्टर निकले हुए हैं स्पीकर के, और जो हमने सर्किट मंगवाया है उस पर एक ही कनेक्टर दिया हुआ है स्पीकर को कनेक्ट करने के लिए। तो इस पर मैंने एक विस्तृत वीडियो बनाई हुई है। इस वीडियो में मैंने ये भी बताया है कि जो पहले इस सर्किट में लेफ्ट साइड में चार्जिंग सॉकेट होता था, बाद वाले स्पीकरों में ये राइट में आने लग गया। तो अगर आपकी हाउसिंग राइट साइड के चार्जिंग कनेक्टर वाली है और सर्किट में लेफ्ट साइड में चार्जिंग कनेक्टर है तो उसको इसमें कैसे फिट कर सकते हैं। इस वीडियो के एंड स्क्रीन में उस वीडियो का थंबनेल आपको दिखाई देगा, आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों अब ये सर्किट Double ic में भी अवेलेबल है। जी हाँ, आपके अपने favourite store Ashoka online store पर ये देखिए। तो अगर आपके Bluetooth speaker का सर्किट खराब हो गया है या फिर आप अपने स्पीकर को अपग्रेड करना चाहते हैं, उसका साउंड क्वालिटी बढ़ाना चाहते हैं, साउंड का वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हैं, तो ये आपके लिए एकदम बेस्ट ऑप्शन है। दोस्तों आपके Bluetooth speaker में इस तरह का कनेक्टर लगा हुआ हो जिससे कि दोनों स्पीकर पैरेलल में जुड़े हों तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि इस सर्किट के साथ देखिए यहाँ पर तीन आपको जेएसटी कनेक्टर भी मिल रहे हैं। तो अगर आपका पहले से ये वाला कनेक्टर लगा हुआ है तो इसको हटाकर आप ये दो कनेक्टर लगाकर भी दोनों स्पीकर के कनेक्शन अलग-अलग कर सकते हैं। तो जहां आपका स्पीकर सिंगल आईसी की वजह से 5 वाट का था, अब ये Double ic वाला सर्किट लगाने से वो स्पीकर बन जाएगा 10 वाट का। दोस्तों इस Circuit board का स्टॉक लिमिटेड है तो फटाफट से ऑर्डर कर दीजिए। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।